दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके और इस रेड वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब्ड हो जाएं और बेल आइकन आएगी उसे भी दबा देना।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आपका स्वागत करता हूं आपके चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है। क्यों अमेजिंग होने वाली है उसके लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा और ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है। स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर देंगे, इसीलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा और जानिएगा क्या है ऐसा खास आज के वीडियो में। ओके, तो दोस्तों आज की जो एप्लीकेशन है उसके लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराऊंगा, वहाँ से जाके उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक और comment करना है। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और बेल आइकन को भी दबा देना है ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो एप्लीकेशन है वो क्यों है, क्या है, मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। दोस्तों आप गूगल मैप यूज़ करते हैं तो गूगल मैप यूज़ करते हैं, वहाँ पे आपको किसी भी लोकेशन को पता करने के लिए क्या करना होता है, पूरा एड्रेस डालना होता है। लेकिन इस एप्लीकेशन में आप क्या कर सकते हैं, तीन वर्ड्स पे ये एप्लीकेशन डिपेंडेंट है। ओके, आप जैसे इस एप्लीकेशन को खोलेंगे यहाँ पे आपको 3 वर्ड्स डालने होंगे उस किसी भी लोकेशन से रिलेटेड। ओके, और ये एप्लीकेशन आपको पूरी तरीके से उस लोकेशन पे पहुँचा देती है। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इस तरीके से सर्च करना होता है। जैसे कि जो मेरी अभी की जो, अ, अ, जो भी लोकेशन है मेरी, उसके लिए मुझे यहाँ पे रोड मैप डॉट एनकोडी इस तरीके से हाइड्रेंट लिखा हुआ है। ओके, अगर मैं यहाँ पे एक बार क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझे कुछ सर्च करने होंगे 3 वर्ड और उनके बीच में डॉट लगाना होगा। ओके दोस्तों, जैसे कि मैं डालता हूँ sector sixty two dot Fortis dot Noida. Okay, ये मैंने एक लोकेशन सर्च किया, देखते हैं क्या होता है। देखिए अब इसने मुझे डायरेक्ट उसी लोकेशन पे पहुंचा दिया और ऊपर आ गया 3 वर्ड का एक शॉर्टकट। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे देख सकते हैं इसने मुझे उस लोकेशन पे पहुंचा दिया है और ये सही लोकेशन है जो मैंने सर्च की थी। तो यानी कि ये वर्ड ये काम करेगी सिर्फ इसी बेसिस पे, यानी कि आप जो भी 3 वर्ड सर्च करेंगे ये डायरेक्ट आपको उसी जगह पे पहुंचा देगा। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से एप्लीकेशन काम करती है। दोबारा ऊपर जाते हैं, दोबारा कोई दूसरी लोकेशन अगर आप सर्च करना चाहते हैं, जैसे कि मैं डालता हूँ सेक्टर 18 T G I P dot इस तरीके से। ज़रूरी नहीं है कि आप ऐसे, जैसे मैंने सिटी का नाम एंड में डाला था, आप सिटी का नाम डाला, ये आपके ऊपर है। तीन वर्ड्स आपने यूज़ करने हैं जो भी आपने यूज़ है। देखिए मेरी ये सेकंड लोकेशन भी यहाँ पे आ चुकी है। तो आपने तीन वर्ड्स यूज़ करने हैं और यूनिक वर्ड यानी कि जो जगह है वहाँ से रिलेटेड, रिलेटेबल होना चाहिए। ओके दोस्तों, तो मैंने उससे रिलेटेबल वर्ड्स डाले और ये आपको उस जगह पहुँचा देता है। ओके दोस्तों, इसके अलावा आप इसे शेयर कर सकते हैं। शेयर करने के लिए यहाँ पे शेयर का बटन गिवन है, तो आप जैसे ही इसे शेयर करेंगे, यहाँ पे आप इसे व्हाट्सएप पे शेयर करना चाहें किसी के साथ इस लोकेशन को, या फिर जी मैप पर शेयर करना चाहें तो उसे शेयर कर सकते हैं। उसके अलावा आप डायरेक्टली अगर यहीं से नेविगेट करना चाहते हैं तो नेविगेट का ऑप्शन भी गिवन है। ओके, यहाँ पे कंपास का ऑप्शन है और कंपास के ऑप्शन के थ्रू आप यहाँ पे इस लोकेशन पे पहुँच सकते हैं। ओके दोस्तों, इधर एक और काम यहाँ पे कर सकते हैं, आप सेव कर सकते हैं इसे। ओके दोस्तों, इसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे फेसबुक या गूगल के अकाउंट पे क्लिक करना और ये लोकेशन आपकी जो है सेव हो जाएगी। ओके, अब एक बार थोड़ा सा टाइम दीजिएगा इस एप्लीकेशन को यूज़ करके ज़रूर देखिएगा, मज़ा आएगा अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं तो। ओके, तो यूज़ कीजिएगा, बताइएगा ये एप्लीकेशन आपने कैसी लगी। ओके दोस्तों, तो यूज़ करेंगे तो आपको डेफिनेटली अच्छी लगेगी। यहाँ पे सेव्ड लोकेशन आपको देखने को मिल जाती है। ओके, जो भी सेव्ड लोकेशन होगी वो आपको देखने को मिल जाएगी, अनटिल अनलेस आपको सबसे पहले यहाँ पे करना होगा अपना लॉगिन। ओके दोस्तों, चलिए इसके अलावा यहाँ पे और भी ऑप्शन है, फोटोज़ मोड है, इन सारे ऑप्शंस को आप क्लिक करके देख सकते हैं। Share a photo with a three word address. Okay दोस्तों, आप 3 word address का कोई भी फ़ोटो इनके साथ शेयर कर सकते हैं, ये उस बेसिस पे भी आपकी लोकेशन को सर्च करेगा। ओके दोस्तों, बैक आ जाते हैं। इसके अलावा और भी डिस्कवर फीचर हैं, इनको आप भी चेक कर सकते हैं अगर आप चेक करना चाहें तो। तो अच्छी एप्लीकेशन है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। एक तरीके से अगर देखा जाए तो गूगल मैप का एक एडवांस वर्जन कह सकते हैं या फिर उसी का एक जूनियर वर्जन भी कह सकते हैं इसे। तो अच्छी लगी हो ये एप्लीकेशन तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही अमेजिंग tips, tricks और नई नई वीडियोज़ में नई नई ऐप्स के साथ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।